आज मैं बना रहे हूं बहुत ही मज़े का बहुत असान इस्टू मुटन इस्टू और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज मेरा यूट्यब चैनल लाइक और सब्सक्राइब एंड शियर करें और बेल आइकन प्रेस करें हराने वाली नई रैसिपीस के लिए मटन इस्टू के लिए जो हमें चीज़ें चाहिए मैंने मटन का गोश्ट लिया है 750 ग्रैम्स पकरे का गोश्ट आप पीफ और शिकन में भी बना सकते हैं चार बड़े साइस की प्यास है इस तरह से मैंने मोटे टुक्रों में काट लिया है जे टीस्पून इसमें लाल मिर्च का पॉडर है हाफ टीस्पून काली मिर्च का पॉडर है नमक है हजबिजाइका थ्री फोर्थ कब इसमें तेल है और जे टेबल इसमें अद्रफ लेसन का पेस्ट है सबकी कॉइंटिटी डिस्क्रिप्शन पर है पुकर में ने गोश शामिल किया, प्यास शामिल कर दी, अधरक लैसन का पेश शामिल कर दी, लाल मिर्श आप अपने हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं, तेल शामिल कर दी आ, नमक शामिल कर दी आ, में पानी शामिल करे हैं, मैं चिकन में पानी बिलकुल शामिल नहीं करती है, मतन में थोड़ा से पानी शामिल कि ज्यादा पानी नहीं शींट ओ, अब मैं कुकर को बन कर दूंगी गोश गल गिया है अब इसकी में भुनाई करूंगी यह बहुत ही असान है बहुत सिंपल डिश है बहुत मज़े की बनते हैं अब जब तक इसकी भुनाई करनी है जब इसकी प्यास बिल्कुल नजनाना खतम हो जाए तेल उपर आजए तब तक मैंने इसकी भुनाई की है और उपर से कालियो मुर्श का पॉडर शामिल कर दिया हाफ टीस्पून तेल अपर आ जाएगा सालन तैयार है यह बहुत मज़े का इस्टू है आप इसे जरूर घर पे बनाएं बहुत ही मज़े का हमारे तो हर वीके बनता है सादे चाबलो